नमस्कार, जय हिंद। मैं हूं Billion Cricketer India West Indies special रणतंत्र में आप लोगों का स्वागत है। जब ताश की पत्तों की तरह बिखर गई विंडीज टीम, चौवन साल में पहली बार हुआ ऐसा। कहानी है उस दौर की क्रिकेट पाँच दिनों तक जारी रह सकता है, लेकिन यदि कोई मैच दो दिन में ही समाप्त हो जाए तो उसका इतिहास के पन्नों में दर्ज होना बनता है। ऐसा ही एक टेस्ट मैच इंग्लैंड और वेस्टइंडीज के बीच साल 2000 में खेला गया था। उस टेस्ट मैच के पहले दिन 17 अगस्त को 15 विकेट गिरे, वहीं दूसरे दिन यानी 18 अगस्त को भी इतने ही विकेट पतन हुए। इंग्लैंड ने पारी और उनतालीस रनों से वह मैच जीत लिया। हम आपको बता दें, पांच टेस्ट मैचों की टेस्ट सीरीज का वो चौथा मुकाबला लीड्स के हेडिंग्ले मैदान पर खेला गया था।
हम
मैच में वेस्टइंडीज के कप्तान जिमी एडम्स ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया। पिच से फास्ट बॉलर्स को मदद मिलने की उम्मीद थी। ऐसे में इंग्लैंड ने चार तेज गेंदबाजों को Playing-11 में शामिल किया।
किया।
शुरुआती दिन सुबह सत्र में इंग्लैंड के तेज गेंदबाजों ने वेस्टइंडीज के शीर्ष क्रम को झकझोर कर रख दिया।
वेस्ट
वेस्टइंडीज की टीम का शर्म से सिर झुक साठ रनों पर पांच विकेट गिरने के बाद युवा बल्लेबाज राम नरेश सरवन और विकेटकीपर रिडले जैकब्स पैंतीस रन और अड़सठ रनों की पार्टनरशिप करके वेस्टइंडीज की पारी को संभालने का प्रयास किया।
गया।
डोमिनिक कार्क ने जैकब्स को आउट करके इस पार्टनरशिप का अंत किया। यहां से वेस्टइंडीज के बाकी बल्लेबाज कुछ खास नहीं कर पाए और उसकी पहली पारी अड़तालीस दशमलव चार ओवरों में एक सौ बहत्तर रन पर ढेर हो गई। सरवन ने नौ चौकों की मदद से नाबाद रन बनाए।
ने
इंग्लैंड की ओर से क्रेग व्हाइट ने पांच विकेट के लिए, जबकि डेरेन गाफ और डोमिनिक कार्क को पांच विकेट मिले।
इंग्लैंड
इंग्लैंड भी पहली पारी में शुरुआती कुछ खास नहीं कर पाया और पहले दिन का खेल खत्म होने तक उसने पांच विकेट पर 105 रन बनाए। फिर दूसरे दिन माइकल वान ने ग्रीम हिक के साथ सातवें विकेट के लिए अट्ठानवे रन की साझेदारी करके इंग्लैंड को लीड दिलाने में अहम रोल निभाया।
इससे पहले मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिए।